प्रिस्तितिया कुछ ऐसे विपरित हो गई है कि जहां एक साल पहले कोरुना की महामारी के चलते पूरा देश और पुरा विश्व हम कह सकते कि लॉक्डाउन के महामारी के चपेट में था लॉक्डर हुआ था और परिस्तिति जो है आप इसे बाहर हो गए थी एक साल बाद बीच में एक दौर ऐसा था कि जहां पैसा लग रहा था कि परिस्तिति कंट्रोल में आ रही है और अब इन चीज़ों में कहिना के सुधार होता मेजर आ रहा था लेकिन अचानक से फिर से ना प्रशासन को कड़क लॉक्डाउन की गोशना करनी पड़ी और आज लॉक्डाउन का दूसरा दिन है एक साल बाद मार्श का महिना और फिर से मार्श 2020 के बाद में मार्श 2021 को नाखपूर फिर से एक बार कोर्नाम अमेरिकी चलते सत लॉक्डाउन को फेस करना है क्या कहेंग नाकपुर में पहला कोरोना पॉजिटिव पाया गया था जी लब देखिए कि एक साल में जो बताया गया था कि प्रशासन ने कहा गया था कि मास पहनो सोशल इससिंग का इस्तेमाल करो सुरक्षित्त के लिए लेकिन बीच में जो दौर गया है उसमें लगा लोगों कि कि आप कोरोना है नहीं कोरोना चला गया लोगों ने वुश्ष पालन नहीं किया और आज आज बीते दो या तीन दुन है रिक्स कर डॉक्तर से जो बात हुई थी कि वह हाई रिक्स पेशन भी आ रहे है तो ऐसे में लोगों को नियम का पालन करना बहुत जरूरी है अभी जो लॉक्ड़ॉन है आज लॉक्ड़ॉन का दूसरा दिने में लेकिन कल से जो दिखाए दे रहा है कि रस्तों पर भीड दिखाए दे रही है लोगों को आवाज आवाद दिखाए दे रही है दुकाने प्रतिश्टा तो खाई बंध है लेकिन प्राइवेट ओफिसेस या गोवर्मेंट ओफिसेस से मार्च एंडिंग के कारण जो परशासन ने सहुलियत दी है कि वह अकॉंट सेक्षन के जो अवली है कि अपना जो टू विलर रहती है उसके उपर ने सिर्फ एक परसन है फोर विलर पर दो ही ज़व लोग जा सकते हैं लेकिन ये कल जब हमारे टीम पूरे नखुर शर में गुमी आसुबे भी गुमी लेकिन ये नियों मुका पालन करते कहीं भी नजर नहीं आ रहे ह ही बात कहीं हम थोड़ा सा विशिलेशन करते हैं अकड़ों का विशिलेशन करते हैं किच कहीं अपर के लेकिन जो प्रशाशनल्मारे लगाजाइन की एक गाइट-लाइम प्रसारित की आउरा है वो दोनों में काफी तफावत है दूसरा जो पूरी तादाद में पूलिस मुस्तेधेर जगे पे ऐसा नहीं कह सकती कि वो नहीं है लेकिन इतनी जनता जो है क्योंकि सारे जगे बैंक्स आपकी चालू है गवर्मेंट ऑफिसेस भी कुछ प्रतिशत चालू है होटेस लॉजेस भी 25 प्रतिशत की इसमें चालू है ट्रांस्पोर्टेशन भी पूरी तरह से चालू है तो कहां आप लोगों को रोकेंगे और किस वज़े से हर एक व्यक्ति की बहार निकलने की अपनी अलग हुआ जा त तो यह लोगडाउन के पैमाने किस तरह से आप तैक करेंगे और किस तरह से आप इसको कंट्रोल करेंगे यह इंप्लिमेंटेशन के में जो बात कर रहा हूं कि आपने लोगडाउन गुषित कर दिया लेकिन उसको प्रैक्टिकल इंप्लिमेंटेशन करने में आपको कितने आप सक्सेस होंगे यह बहुत ही चिंतनी विशह हैं और इसका परिणाम फिर से क्या यह आकड़ों को कम करने पर होगा पहले बात तो जो आकड़े बढ़र उसके उपर सरम बात करेंगे पिछले बार मतलब जो लोगड़ों था उसमें जो टेस्टिंग होती थी वो प्रशासन खुदों के टेस्टिंग कराते थे मतलब एरिया सील होता था जी वहांके जो परिशर के लोगते संक्रमित के संपन में आने वाले में टेस्टिंग होते थे बीते जो 10 से 15 दिन आप देख रहे हो तो टेस्टिंग की तादक बढ़ गई है आठ अजार 10,000,15,000 ऐसी टेस्टिंग हो रही है उसकी तुलना में यह जो रिजल्ट आ रहे है 2200 ये कम तो नहीं बोल सकते हैं लेकिन टेस्टिंग के कार ट्रेंड चल रहा था, वो था कि 10,000 के पीछे 1000 का आकणा जो चल रहा था, तो एक 10% का जो है उसमें positivity आ रही थी, लेकिन अब जो है जो आकणा जो बढ़ गया, तो इस proportion में आपके जो severe patients है वो भी बढ़ गए, और death ठीक है कि अभी फिर भी control में, लेकिन death का आकणा भी अरतार नजर आ रहा है, अगर हम कल रात की अगर बात करें तो 15,000, पुरे महाराष्ट में 15,000 से ज्यादा कोर्ना पेशंट पायागे और 48 लोगों की मौत हो गई, तो कही ना कहीं है, आकणा को रोखना भी एक चैलेंज है प्रशासन के पीछे और सरकार के पीछे, सरकार के जा सकता है, कहा सकता है कि एक मीनी लवड़ौन है, क्यूंकि उन्हेंने ट्रांस्पोर्ट शुरू रखा है, और ट्रांस्पोर्ट शुरू रखा है, एक्जाम सामें आ रही है, जो वाचनाल होते है, वो शुरू रखा है, लोगों को MPSC के श्टूड़न्ट या इंट्रें लिए है, वो सिमिक उसी के लिए है, जी उसका उपयोग, सदूपयोग करना चाहिए, आपने बता है कि मैं आपको बतातू कि डाही हजार, डाही हजार से ज्यादा पुलिस जवान तैनाद है, नापूर के महानगरपालिदा के हद में तैनाद है, तो जो दावे पुलिस आय ये दो दिन में ये कही नजर नहीं आ है, सही बात है आपकी, और डाही हजार पूलिस कर्मी जो है, नाकाबंदी में लगें, नाकाबंदी के स्पोट्स भी एक तैक की जगे पे, बिल्कुल सही बात है, तो वहाँ पर आवा गम करने वालों पर आप नजर रख सकते हैं, वहाँ की उपस्तिति की इस तरह से उसकी विजाच की जाएगी, और कोई भी नियम की विरुद्ध अगर काम करता पाया गया, मान दीजी के वहाँ पर प्रेजेंटी ज्यादा है, लोग ज्यादा है, और वहाँ पर सोशल डिस्टंसिंग का, और बाकी जो कोवीड नियम में कि अनुसारकर काम नहीं हो रहा है, तो उनके उपर में जो है, दंडात्म कारवाई भी की जाएगी, अब ये सिलसिला कैसा चलता रहेगा, कितनी कारवाई उसके आपड़े भी जैसे हमारे पास में आएगी, हम दर्शुकों के साथ में साजा करेंगे, मुद्दा ये है कि ज सब को ईश्रस में लिया था कि लॉगड़न क्यों जरूरी है, और इन सब बातों को मानने करने के बाद अगर ये लॉगड़न होता है, उसके बावजूद भी अगर रास्ते पर अनाकपर के रास्तों पर अगर ऐसी बीड़ देखी जा रही है, तो ये लॉगड़न कितना सक अगर बता जाए कि कल आपने एक मुद्धा में ले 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 तो कि कल राधा गुष्ण भी ने जायजा लिया था बुरे नाकपर शहर था, जायजा लेने का उनको लगा कि प्रावेट जो काराले रहती है, वहाँ पे शमता से ज्यादा, मतलब जो ने जायजा लिया शमता से करमचारी में के नाकपर शहर जैसान को दिया जा रहा है, सभी दुखा ने बंध है, चोटे जो ठेले या stand alone आयप वहां पर छोटे से बैनर लगे थे उसमें लिखा था कि मैं चोटा वैपारी हूं मेरा इस लॉपडाउन को विरोध है लेकिन विरोध स्रिफ बैनर पर या बोल के विरोध वैपारी दर्शा नहीं रहा है लॉड़ान के बाद गीति टुबसी उसमें राजनीती देखनें को मिली थी कि महार और अभी विद्वान महापूर द्याशंकर दिवारे ने कहा था कि लोग दोको हमारा विरोधनी है लेकिन लोग प्रदिनिदियों को विश्वास में लेके लॉड़ां किया जाता तो नहीं नहीं कि प्रशासन्य यह भी किया है कि अपने किसी के घर में कोई महमान आता है तो उन्होंने बता है कि आप खुद प्राइवेट गड़ी ले जाने से अच्छा महा भीड़ करने से अच्छा टैक्सी ओला शुडू है वो बुक करा कि उनको घर तक लेका है उससे क्या ह कि आप घर से बाहर में निकलोगे और भीड़ना होगी तो प्रशासन्य आपको सुविधा दी गई है और खान पान की बात करेंगे तो जो मैटो जैसे से कंपनिया रहती है और होटेल स्वेव साहिट को भी वता जाए कि 11 तक आपका किचन आप शुरू रख सकते हो तो दर्शो का हमने भी जो नाकपूर का जायजा लिया था हमारी टीम में उसमें भी कई जगे पर देखा है कि खास करके जो बस्तिया है अंदर की बस्तिया वहाँ पर कुछ जो यंग्स्टर जो है वो अमोमन हमने पाए कि वहाँ पर वो ऐसे ही घुमते हो नजर आया बए वज जो घुमते होए नजर आया कई जगे पर पूलिस वालों ने पर कारवाई कि लेकिन कई इसी जगे थी जहां पर पूलिस नहीं पहुच पाई और वहाँ पर यह सारी चीजे जो सर्याम चल रही थी कि जवराब जैसे हम कट्टे जो बोलते हैं उन जगे पर बस्तिके लड़ को में यहां को सोचे देखी कि मेरे घर में साथ माई है इसलिए मैं रस्ते पर गूप लेकिन अगर किसी दिन आपके घर में कोई कोई पायो प्या गया तब आप पर क्या गुज़रेगी इस बातका भी आपने दया अशासन ने सिधा इशारा दिया है कि कोरोना संक्रमन कम होगा तब ये लॉगड़ून हटेगा ने तो ये लॉगड़ून जारी रहेगा ये एक बहुत ही चिंतनी अबाब हो सकती है देखिए हम पुरे जो जितने भी सारी जनता है नाखपुर की जनता है या पुरे अब कुछ सहुलियत जो है जैसे हम बात कर रहे थे कि सहुलियत जो दी जा रहे है कि पहले नोटिफिकेशन निकाला गया था कि टूइलर पर सिर्फ एक ही आदमी जा सकता है अब उसमें जैसे कि दस्यू और बारावे की जो एक्जाम्स है तो कई टूशन को जाना पड़ र लेकिन इन सारी अनुमतियों के जो सारे रहायते इस लॉकडाउन के दर्मयार प्रशासन के तरफ से दी गई है वो इसलिए दी गई है कि जनता या नापूर वासे इन सब सुविधाओं का सही समय पर उपयोग कर सके ना कि इसका दूरूपयोग कर सके लेकिन जो रास्तों तो पर हमने माहौल देखा है उस माहौल में हमने देखा कि कई जगे पर जो है इस व्यवस्था का दूर्पयोग होता हुआ नजल आरा साब तो पर कल जो हमारे टीम भी पूरा जायजा ले रहे थी दर्शोकों के साथ में भी हमने साजा किया नूरिस कवरिश उसमें हम तकार की ओर से भी नई नियमावली जारी की गई है यह बढ़ते कोरोना संक्रमन को देखते हुए कि जो अभी अब नाकुश हर में तो लोग डोने तो वह स्लिक्सिला कुछ अलग है अपनियां का लेकिन जो ठेटर होटेल्स जे रहे गए और 50 परसंट पर चलाया जाए जा आपी कल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सब ही मुख्य मंत्री से चर्चात और इसके उपर निर्ने लेगे कि संक्रमन को कैसे रोका जा महाराष्टर के मुख्य मंत्री जो है जनता को संभवर्धित करने वाले हैं और और क्या निर्ने होता है इस पर विबात आज आज इन महारष्टर के लिए बहुत मुकत्वा कुर रहे हैं बिलकुल सही कहा आपने चलते चलते हम दर्शकों को एक बार और बता दे कि पिछला मार्श जो था 2020 का काफी भयानक था काफी जद्दो जहत से हम लोग गुजरे हैं पुरा देश गुजरा है पुरा विश्रो यह कि फिर से कोरोना को कीजिए जो बढ़ती हुई चैने इसको रोकने के जिम्मेदारी हमें लिनी होगी हमें कहिना कई खुद जिम्मेदार बनना पड़ेगा और इस शुरूंखला को तोड़ने में अपनी भूमिका का जो है एक स्पस्टी करण जो है अपने आपको देना आप बहुत जरूरी हो जाता है दर्शकों से हम एक चीज और कहना चाहेंगे कि इन विसयन आपके लिए एक नई पेश्कस लेकर आ रहा है क्राइम फाइस यह क्राइम फाइस ऐसा प्रोग्राम है जो विदरबक्की जो अपरादी घटना ओपर आधारेत एक सीरियल है जो है और यूट्यूब पर हमने अल्रेडी रिलीज किया हुआ है और दर्शकों से अनुरोद करेंगे कि इस वक्त कोरुना के इस परशुबों में पर आप अपने आपका ध्यान रखे मास्क लगाए सैनिटाइज करे और जब तक बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत नह अपने ध्यान रखे अपने परिवार का ध्यान रखे अपने देश का ध्यान रखे स्वस्त रहे मस रहे और अपने घर पर रहे सुरक्षित रहे सवी दर्शकों से फिर से हम यह जो कोरुना की जो स्थिती है लॉग्डार की जो स्थिती है उसको लेके फिर से आपके साथ मे उरुबर होंगे जल्दे ही धन्यवाद देखते रहें इन विसेन न्यूस सच दिखाए बिना शुका है